नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. स्वास्थ्य विभाग ने आज 19 जुलाई के कोरोना अपडेट को जारी कर दिया है। आज के अपडेट में एक सुधार भी देखने को मिली है जो जिसकी हमने कल बात की थी। खैर वो हम बाद में आपको बताएंगे वो कौन सी सुधार है, लेकिन फिलहाल हम बात कर लेते हैं कि आज कितने नए मरीज सामने आए हैं। तो आज 1412 नए संक्रमित मरीज covid 19 के पूरे बिहार से सामने आए हैं, जिसमें दो तारीखों में जिस तरह से स्वास्थ्य विभाग आंकड़े जारी कर रहा है, वैसे देखा जाए तो कल के जो रिपोर्टेड मामले थे उनमें छः सौ अड़तीस और परसों के जो रिपोर्टेड मामले थे वो 17 जुलाई के वो सात सौ चौहत्तर, सात सौ चौहत्तर सत्रह जुलाई के रिपोर्टेड मामले और छः सौ अड़तीस कल यानी 18 जुलाई के रिपोर्टेड मामले। इस तरह से कुल आंकड़ा हो गया 1412 का। और इन दोनों ही तारीखों के लिस्ट जो पेशेंट किस जिले से कितने मिले हैं इस बार जारी की गई है। जैसे कि पहले जो अपडेट आते थे उसमें होता था कि पिछले दिन के ही अपडेट को बताया जाता था कि किस जिले से कितने मरीज मिले, उसके पिछले वाले डेट को नहीं बताया जा रहा था। लेकिन आज जो आंकड़े जारी किए गए हैं उसमें दोनों ही तारीखों के जो अपडेट हैं किस जिले से कितने मरीज मिले उसके बारे में बताया गया है। तो बिहार में कुल आंकड़ा जो है वो पहुंच गया है छब्बीस हजार तीन सौ उनासी का। बिहार में कोरोना के जो मामले हैं वो छब्बीस हजार तीन सौ उनासी हो चुके हैं। आंकड़े काफ़ी ज़्यादा बढ़ बढ़ रहे हैं बिहार में देखा जाए तो पिछले कुछ समय से। इसी वजह से केंद्र की भी एक टीम आज आई हुई है जो यहाँ के बिहार के स्वास्थ्य विभाग को काफ़ी टिप्स देगी कि किस तरह से कोरोना के चेन को ब्रेक करना है, किस तरह से अन्य सुविधाएं बनानी है, लोगों की जांच की को कैसे बढ़ाना है, मरीजों की जांच को कैसे बढ़ाया जाए, हॉस्पिटल में क्या-क्या व्यवस्थाएं हैं, ये सभी टिप्स उन्हें देंगी। साथ ही बिहार के कंटेनमेंट जोन का भी वो दौरा करेगी और हॉस्पिटल का भी दौरा करेगी कि क्या सुविधाएं हैं और क्या व्यवस्थाएं बिहार में की गई हैं, प्रशासन स्वास्थ्य विभाग ने क्या की है। फिलहाल अभी हम आपको बता देते हैं कि किस जिले से कितने मरीज मिले हैं पिछले दो दिनों की जो आंकड़े जारी किए गए हैं। कल 18 जुलाई का अगर बात करें तो अररिया से 6, अरवल से 10, बांका से 8, बेगूसराय से 1, भागलपुर से 34, भोजपुर से 23, दरभंगा से 14, ईस्ट चंपारण से 23, गया से उनचास, गोपालगंज से 3, जमुई से 2, जहानाबाद से 21, कैमूर से 1, कटिहार से 1, किशनगंज से 8, लखीसराय से 15, मधेपुरा से 15, मधुबनी से 14, मुजफ्फरपुर से उनचालीस, नालंदा से 44, पटना से 62, पूर्णिया से 5, रोहतास से 78, समस्तीपुर से उनचालीस, सारण से 23, शेखपुरा से 7, शिवहर से 4, सीतामढ़ी से 10, सिवान से 3, सुपौल से 33, वैशाली से 5, वेस्ट चंपारण से 36। इस तरह ये कल 18 जुलाई के रिपोर्टेड मामले थे जो कि छह सौ अड़तीस हैं। अब हम 17 जुलाई का भी रिपोर्टेड मामले देख लेते हैं, उसमें किस जिले से कितने मरीज मिले हैं। तो अररिया से 25, अरवल से 5, औरंगाबाद से 46, बांका से 9, भागलपुर से 35, भोजपुर से तिरसठ, बक्सर से 4, दरभंगा से 3, ईस्ट चंपारण से 1, गया से 10, गोपालगंज से सैंतीस, जमुई से 45, जहानाबाद से 27, कैमूर से 6, कटिहार से 8, खगड़िया से 15, किशनगंज से 12, लखीसराय से 23, मधेपुरा से 9, मधुबनी से 2, मुजफ्फरपुर से 25, नालंदा से 18, नवादा से 5, पटना से सत्तावन, पूर्णिया से 23, रोहतास से 34, सहरसा से 5, समस्तीपुर से इक्यावन, सारण से उनसठ, शेखपुरा से 5, शिवहर से 9, सीतामढ़ी से 9, सिवान से 5, वैशाली से 31 और वेस्ट चंपारण से तिरपन। इस तरह 17 जुलाई के रिपोर्टेड मामले कुल हैं सात सौ चौहत्तर, जो आंकड़े आज सामने आए हैं। इन नए मरीजों के साथ ही बिहार में आंकड़ा छब्बीस हजार तीन सौ उनासी के पास पहुंच गया है। और बिहार में जो व्यवस्था है, जिस तरह से लगातार वायरल वीडियो आ रहे हैं, लोगों की बातें आ रही हैं, कई शिकायतें सामने देखने को मिल रही है, स्वास्थ्य विभाग के प्रति, स्वास्थ्य मंत्री के प्रति लोगों की नाराजगी काफ़ी ज़्यादा बढ़ी है कि इलाज को लेकर लोगों की समस्याएं हैं। सुनने में आया है कि केंद्र के टीम के पास भी ये शिकायतें पहुंची हैं और वो भी इस पर बात स्वास्थ्य बिहार के स्वास्थ्य विभाग से बात करने वाली है। तो खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।